दीपु तो चला गया इस दुनिया से लेकिन दीपु के पिता है उनकी आंखे लोटाई आंखे लोटाई लेकिन वह अपने अब प्यारे बेटे दीपु को नहीं देख सकते हैं और शायद उसी को देखकर वह है आगे की जिन्दगी जो है वो जीएंगे यह सब कुछ हुआ है तो जो अधूमपूर के समाज सेवक लोग है उनके कारण एक सवाल जो है कि वो दीपू को नहीं देख पाएंगे लेकिन दीपू के बेटे को जरूर देख पाएंगे अपनी गोद में उठा पाएंगे और के साथ खेल पाएंगे और शायद दीपू की कमी जो है वो इस बेटे के जरीए ही पूरी कर पाएंगे कुछ समाज सेवक जो है कुछ दिन पहले उनके घर गए थे और कल दीपू के जब पिता है उनका अपरेशन जो है उदूमपूर के रोटरिक आइस कलब में करवाया गया उसके बाद अब एक उमीद जा गई है कि दीपू के जब पिता है वो अच्छे से देख पाएंगे लेकिन सवाल यही है दीपू को नहीं दीपू के बेटे को जो दोचा दिन पहले ही इस दुनिया में आया है देनिक स्टेट समाचार में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अरुन शर्मा बात करें तो समाज सेवकों की कमी नहीं है जहां भी कहीं जरूरत पड़ती है तो यह समाज सेवक लोग जो है जो लोगों के दुख दर्द को समझते हैं जरूर पहुंचते हैं और अपना जो का अपने ख़वर दिखाई की किस तरह से उनके गर में एक बेटे ने जरूर लिया है परिवार किस तरह से अब जी रहा है और एक बड़ी बात यह हुई है कि अधूंपूर के समाज सेवकों दवारा अब दीपू के पिता जी जी हो हैं उनकी आँखों का अप्रेशन करवा ग पाएंगे लेकिन दीपू के बेटे को जरूर देख पाएंगे अपनी गोद में उठा पाएंगे और के साथ खेल पाएंगे और शायद दीपू की कमी जो है वो इस बेटे के जरिये ही पूरी कर पाएं तो आईए दिखाते हैं कि क्या कहते हैं दीपू के पिता जी इस मौक यह पूरी रिपोर्ट। इसलिए मैं सब का दन्यवाद करना चाहती हूं तो पंदर दिन के वार यह दूसरे आंका भी करवा देंगे वह उसके लिए उन्होंने ने जमीन के बारे में बोला हुआ है तो वह वहां पे मशीन वह भी लगवाई थी तो अभी रुखवाई गई है अंजी वह जो करम होता है जो करते हैं 11 दिन के वाई वह भी समान के लिए ने सारा समान जो भी होता लगता है उन्होंने बोला हुआ है वो करके आज देंगे यह और कल हम गर चली जाए गर बेज देंगे हम गर जी जिस तरह से हम 31 मेई को मजालता के अंदर गए थे जो एक दिवंगत दीपूजी है जिनकी टारगेटेट की लिंग में शिनकर के अंदर हत्या हुई थी तो वहां पर जाने के बाद हमने वहां की परस्तितियां जो देखी थी बड़ी धैनी और बड़ी खराब परस्तितियां थी तो उन परस्तितियों को देखते हुए हमने वहां पर फैसला किया था हमारे सा आंक का सफल अप्रेशन करा के अभी हम लोटे हैं तो इनको कल सुबा अपने घर के लिए रवाना करेंगे अब लोग और फिर जो दूसरी आंक का अप्रेशन है ठीक 15 निन के बाद में इनको दुबारा से बुला के हम इनकी दूसरी आंक का भी अप्रेशन करेंगे और इनके जो बड़े बेटे हैं और साथ ही साथ मैं आपको बताओं कि यहां पर मैं सबसे तहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूं रोटरी हस्पिटल का और वहां के डक्टरों का जिनके प्रेश से यह चीज़े संबब हो पाई हैं और बिल्कुल फ्री में उन्होंने यह अप् प्रियास होते रहेंगे और इनकी दूसरी आंग का भी प्रेशन होगा और जो जो चीजे इनकी जो बेसिक रिक्वाइर्मेंट से उनके पूरे द्यान से हम लोग काम कर रहे हैं कदम दर कदम आगे बढ़ रहे हैं और एडमी स्टेशन का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाह से अपना रजिंदर शर्मा जी एकम एक बारत दल से तो आज दीपू के पापा का अप्रेशन हुआ है आई रोटरी होस्पिटल ओंदंपुर में जिसमें इस अप्रेशन को बिल्कुल फ्री किया गया है आई रोटरी द्वारा मैं शुक्रियादा करता हूं डॉक्टर अंक जो आई रोटरी के चेर्मेन है डी एंड शर्मा जी का और साथ में जितनी भी आई रोटरी की टीम है और डॉक्टर और जितने भी करमचारी वहां पे हैं सबका मैं शुक्रियादा करता हूं कि इनकी उन्होंने मदद की है हमारे कहने से और हम लोग सारे उदर के आज ये द और दूसरा ये है कि इनको जो पांच मले जमीन अलाड की जा रही है मेरी परशासन से मांग है क्योंकि ये तीन फैमली हैं दीपू की अलग फैमली हो चुकी है उनकी पतनी और दीपू का एक बारिस जो पैदा हो चुका है आज दो दिन हो गए है और दीपू का एक बाई है उसके दो बच्चे और बीबी और माता पिता और उनकी बेटी उसाथ रहते हैं क्योंकि तीन फैमिली हैं और पांच मले में उनका गुजारा नहीं होगा कम से कम उनको 13 या 14 मले जमीन दी जाए और 3-4 कमरे जो उनको बना के दिये जाएं ताकि उनका अच्छे तरीके से गुजारा हो सके बाकी दीपू के पिता जी के एक आंका ऑपरेशन रहा गया है वो हमें ठीक 15 दिन के बाद करवा देना है और उसके बाद उनके जो बाई हैं जो बिल्कुल बलाइन है उनका भी चेक अप शुरू हो जाएगा हम परमात्मा से यही मतलब की हाथ जोड़ के बिंती करते हैं कि उनको भी उनकी आंकों की रोशनी जल से जल लोटाए तो इसी के साथ मैं सब का दन्यवाद करता हूँ जितना भी हमारा प्रयास रहा हमारे पवन देव जी सिंग जी का और रिजिंदर जी का और जितनी भी हम झाल कर दितना भी हमार झाल करते कि उनकी मा और जेवद सक्क्राद कर देए कम देवाद करते हैं कि एह तपी जैसे ठिए। झाल कूपiernरा कुछ भी।